दोस्तों, आज मेरे पास एक अर्जेंट में क्वेरी आई है। किसी ने मुझसे पूछा है कि भैया, मैं बिज़नेस करना चाहता हूँ। बिज़नेस करने की मेरी बहुत ज़्यादा इच्छा है, लेकिन घर वाले मुझे प्रेशराइज कर रहे हैं कि तुम्हें नौकरी करनी पड़ेगी। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गया हूँ, लाइफ से मन भर गया है, मन करता है इस घर से भाग जाऊँ। तो मैं क्या करूँ, घर वालों को कैसे कन्विंस करूँ या आगे कैसे बढ़ूँ? मेरे भाई, आज जो तुम्हारे साथ हो रहा है ना, वो मेरे साथ सालों पहले हो चुका है। मेरे फादर भी मुझे ऐसे ही प्रेशराइज करते थे, समझाते थे कि बिज़नेस मत करना, नौकरी करना, क्योंकि उन्होंने बिज़नेस किया है, आज भी कर रहे हैं, उन्होंने बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव देखे। तो उनको ऐसा लगता था कि नौकरी बहुत सेफ है, स्टेबल है, तो मेरे बच्चे स्टेबल रहे। तो सबसे पहले तो मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से, बहुत साल बिज़नेस कराया कर रहा हूं, कुछ ज़रूरी बातें समझाऊंगा। सबसे पहली बात, कई लोग बिज़नेस इसलिए चूज करते हैं कि उनको लगता है कि बिज़नेस में बहुत पैसा है, चारों तरफ से पैसा ही पैसा आएगा, पता नहीं हम कितने बड़े आदमी बन जाएंगे। तो दोस्त, ऐसा नहीं है। बिज़नेस में रिस्क भी बहुत ज्यादा होता है, पैसे की कोई गारंटी नहीं होती। पहले कुछ साल तो पैसे को भूल ही जाना, सिर्फ मेहनत करनी है, खर्चा करना है, एक बीज को पेड़ बनाना है, और कई सारे बीज बर्बाद हो जाते हैं। तो बिज़नेस करना आसान नहीं है, बिज़नेस में पैसा कमाना आसान काम नहीं है। दूसरी बात, कई लोग ये सोचते हैं कि मुझे पढ़ाई ना करनी पड़े, नौकरी के लिए बहुत पढ़ाई करनी पड़ेगी, कोर्सेज करने पड़ेंगे, डिग्रियां लेनी पड़ेंगी, पढ़ाई से बचना है तो बिज़नेस को पैशन बना लो और घर वालों को बोल दो कि मैं तो बिज़नेस करूंगा इसलिए मैं पढ़ाई नहीं कर रहा। बहुत लोग करते हैं ऐसा। तो दोस्त, ये गलत है, पढ़ाई से बचो मत। आपकी पढ़ाई लिखाई हमेशा आपके साथ रहती है, आपकी मदद करती है, आपको एक प्लान बी देती है, आपको नॉलेज देती है, एक्सपीरियंस देती है, लोगों से बात करने का तरीका देती है, आपको इंटेलेक्चुअल बनाती है। पढ़ाई करना बहुत जरूरी है। सिर्फ पढ़ाई के लिए, पढ़ाई से बचने के लिए बिज़नेस को टारगेट मत बनाओ। अगर आपने बिज़नेस करना भी है तो पहले पढ़ाई करो, डिग्री हासिल करो, कुछ साल नौकरी करो, एक्सपीरियंस लो, पैसा जोड़ो। आगे आपने अगर इंप्लॉइज हायर करने हैं तो देखो ना कि इंप्लॉइज काम कैसे करते हैं, उनकी मनोस्थिति क्या है, कंपनी कैसे काम करती है, पैसा भी जोड़ो। पूरी जिंदगी पड़ी है, कभी भी बिज़नेस कर सकते हो। दो साल, पांच साल, दस साल एक्सपीरियंस लेके फिर बिज़नेस चालू करना, इतने बिज़नेस के आइडिया को तलाशना, ढूंढना, समझना, धक्के खाना, फ्री टाइम में मार्केटों में जाओ, इंटरनेट का इस्तेमाल करो, लोगों से मिलो, एक आइडिया जनरेट करो, उस पर मेहनत करो, यह देखो कि वो कितना फीजेबल है, किसी लायक है भी या नहीं है, या सिर्फ ख्याली पुलाव है। अगली बात है, बिज़नेस करने के लिए आपका रिस्क एपेटाइट बहुत ज्यादा होना चाहिए, गिरने से डरना नहीं चाहिए।
एक बिजनेसमैन नौकर भी होता है, मालिक भी होता है, छोटे बिजनेसमैन को अपने ऑफिस में झाड़ू तक लगानी पड़ सकती है। अगली बात, अगर आप सोच रहे हो कि आपको किसी के नीचे काम नहीं करना, आप जी हजूरी नहीं कर सकते, बॉस के नीचे काम नहीं कर सकते, इसलिए बिजनेस करना है, तो वो भी गलत है। हर बिजनेस में बहुत सारे स्टेक होल्डर्स होते हैं, पार्टनर होते हैं, सप्लायर होते हैं, बड़े कस्टमर होते हैं, बड़े इंपॉर्टेंट इंप्लॉइज होते हैं, और एक मालिक को उन सबकी सुननी पड़ती है, उनसे दबना भी पड़ता है, उनको समझाना भी पड़ता है, बार्गेन भी करनी पड़ती है। तो यह सोचना कि बॉस के नीचे काम नहीं करना इसलिए बिजनेस करूंगा, वो भी गलत है। बिजनेस तब करना जब आप बहुत ज्यादा पैशनेट, बचपन से ही बिजनेस करने का सपना देखते आ रहे हो, आपके दिमाग में एक आइडिया है कि मुझे ट्रेडिंग करनी है, फैक्ट्री खोलनी है, सॉफ्टवेयर की कंपनी बनानी है, कोई विजन लेके चल रहे हो। बिजनेस के अलावा आप कुछ सोच ही नहीं सकते, आपका माइंड ही वैसे चलता है, तब बिजनेस करने की सोचना। और पढ़ाई तो आपने सिर्फ तब छोड़नी है, उस स्थिति में छोड़नी है जब आपके दिमाग में एक बहुत ही अच्छा आइडिया हो, सिर्फ दिमाग में ना हो, वो कागज पे भी आइडिया हो, उसकी फिजिबिलिटी आप चेक कर चुके हो, उस आइडिया में दम है, आपने रिसर्च कर ली है, शुरुआती कार्रवाई अपने खाली समय में पूरी कर ली है और आपको यकीन हो गया है कि पहला 20-25% रास्ता आप तय कर चुके हो, तब अपनी पढ़ाई को, अपनी डिग्री को बीच में छोड़ के आप बिजनेस कर सकते हो कि टाइम बर्बाद ना हो। वरना सबसे पहले पढ़ाई करो, काबिल बनो, उसके बाद बिजनेस कर लेना। और अगर कैपिटल ना हो, एक्सपीरियंस ना हो, आइडिया ना हो, तो उसके बाद जॉब कर लेना और साइड बाय साइड बिजनेस की तलाश करते रहना। जब आइडिया मिल जाए, जब सही लगे, जब पैसा जुड़ जाए, तब स्विच कर जाओ। बहुत लोग ऐसा करते हैं और बहुत अच्छे से कर पाते हैं। तो खाली बिजनेस बिजनेस का राग अलापना सही नहीं है। बहुत चीजें सोचनी पड़ेंगी, समझनी पड़ेंगी और तब जाके एक फैसला लेना। अपने माँ बाप को कन्विंस करना आपकी जिम्मेदारी है। आपके माँ बाप को आपका एक डिसीजन पसंद नहीं आ रहा है तो आपने उनको यकीन दिलाना है कि वो डिसीजन सही और आप वो डिसीजन क्यों ले रहे हो। मैं बिजनेस करना चाहता हूं, ये डिसीजन नहीं है। आप उनको बताओ कि आप क्यों बिजनेस करना चाहते हो, कितना इंटरेस्ट है आपका बिजनेस में, बिजनेस के बारे में आपकी जानकारी क्या है, आप किस तरीके का बिजनेस करना चाहते हो, कैसे आगे बढ़ोगे, आपका विजन क्या है। वो मना भी कर रहे हैं तो उनको बार बार यकीन दिलाओ कि और कोई ऑप्शन नहीं है, आपको बिजनेस ही करना है। थोड़ा टाइम लगाओ उनको समझाने में। ज्यादातर मां बाप अपने आप समझ जाएंगे, आपकी मेहनत से, आपकी लगन को देख के अपने आप समझ जाएंगे। आप थोड़ी मेहनत करोगे, रिसर्च करोगे, घूम रहे हो, धक्के खा रहे हो, पढ़ाई भी कर रहे हो, तो अपने आप माँ बाप को समझ में आएगा कि इसका रास्ता यही है, ये बिज़नेस करके ही सही रहेगा। वो अपने आप आपका साथ देंगे। उसके बाद भी साथ नहीं देते तो अपना डिसीज़न खुद लो। अगली बात मैं कहूँगा आपके माँ बाप से कि सबको पता है कि ज्यादातर माँ बाप अपने बच्चों का भला ही चाहते हैं, उनको स्टेबल और खुश देखना चाहते हैं, इसलिए आप अपने बच्चे को गाइड कर रहे हो जो कि बिल्कुल सही है। लेकिन माँ बाप को ये बात समझनी बहुत जरूरी है कि उनका बच्चा उनका गुलाम नहीं होता। कोई भी इंसान किसी दूसरे का गुलाम नहीं होता। हर इंसान की एक इंडिविजुअल आइडेंटिटी है, अपने सपने हैं, अपने सोचने का तरीका है, अपने ख्वाब है, अपना पैशन है, अपना लाइफ जीने का तरीका है, और वो सबका अलग है। आप किसी को सप्रेस नहीं कर सकते, किसी को अपने जैसा नहीं बना सकते। बनाओगे तो वो नहीं बनेगा, परेशान रहेगा, डिप्रेशन में आ जाएगा। आपको जो चीज सही लगती है अपने एक्सपीरियंस से अपने बच्चे को समझाओ, कन्विंस करो, रीजनिंग दो, और उसके बाद जो आपका बच्चा डिसीजन लेता है उसके साथ खड़े रहो, उसको सपोर्ट करो। अगर आपको लगता है कि वो डिसीजन सही नहीं है, वो कुछ गलती कर रहा है और आपने समझा दिया तो भी उसके साथ खड़े रहो। इंसान गलती कर करके ही सीखता है, सीखने दो उसको। उसको बस ये एश्योरेंस दे देना कि बेटा हम तुम्हारे साथ खड़े हैं, हम हमेशा अप्रोचेबल हैं, कोई भी फेलियर आ जाए, परेशानी आ जाए, हमारे पास आ जाना, हम मदद करेंगे। इससे उसको लड़ने की, मेहनत करने की शक्ति मिलेगी। अगर आप उसको दबाओगे, उसके अरमानों को कुचलोगे तो रिजल्ट्स तो आएँगे नहीं। वो इंसान पूरी जिंदगी के लिए डिप्रेस्ड हो जाएगा, स्ट्रेस में रहेगा, खुश नहीं रह पाएगा। पैसा भी आ जाएगा तो भी खुश नहीं रहेगा, उसकी लाइफ बर्बाद हो गई ना, वो आपको प्यार कर पाएगा, इज्जत दे पाएगा, और आगे कुछ सालों बाद आप भी बहुत दुखी होगे और रिग्रेट करोगे कि हमने उसकी क्यों नहीं सुनी। तो ऐसा कोई भी काम आज ना करें। अपने बच्चों को अपनी जागीर ना समझे, आप उनको प्यार करते हो, उनको समझाओ और उनके साथ खड़े रहो।